पहान्या निखू और दिपू खेत से लट रहे थे उनके पीछे एक पुत्ता पड़ गया दोनों भागने लगे आचानक ठोकर लगने से दिपू की चपल तूट गई अब वह ठीक से चन भी नहीं पा रहा हा निकू आगे निकल गई दिपू परकान हो उठा खुत्ता भी पास आ रहा था कभी गईपू को दादा जी की बात याद आई खुत्ते को देखकर कभी दोड़ना नहीं चाहिए नहीं तो वह भी आपके पीछे दाड़ेगा दिपू चुक्चा खड़ा ओ गया पुत्ता भी दिपू के बास आकर उसे सुंगने लगा दिपू भीमत करके चुक्चा खड़ा रहा थोड़ी देख बाद पुत्ता वापस लट गया दिपू भी अपनी राष्टे लगा चाहिए लिए वेरी बुट्टा पासिंदा